थो हलो हाई YouTube family कैसे हैं आप सभी लोग यार subscribe नहीं किया तो प्लिश सब्सक्राइब कर लो क्योंकि आज है OnePlus 6 के सारे कउलो की जनकरी जिसमें मैं यहां पर लगे हुए बोडी की सारे कोलो से जंकरी दूँगा कि जब आपके पास यह फोन आएगा या जब आपके पास अगर यह फोन रखा हुआ है ताकि आप इसको बना सको आईए इसकी जयादा ग्यान देने की कोस्स करते हैं सबसे पहले यहाँ पर पहले मैं आपको बता दूँछ किया गया है और यहां पर एक PM यूज किया गया है तो आप दिखेंगे तो दो PM और एक PMI यहां पर यूज किया गया है और जो कि पावर के जैसे काम कर रहा है हमें इन दो PM को पहला पढ़ना है और हमें समझना है कि इस PM पर आखिर कौन-कौन सी लाइने आती है तो आईए इस आपका कौन सा बेसिकली वोल्टेज किस कोईल पर आपको मिलेगा तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहां पर पी एम है आपका 13 पर आपको चार्जर लगाने पर कितने पर का वूल्टेज मिलेगा कितने बेद्स नहीं मिलेगा यह हम इस वीड़ो में देखने वाले हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहां पर मिलना चाहिए 1.3 वूंट इस कोयल पर क्यों कि यह वाला कोयल ना वापस इसी अशी के अं रहा है दूसरा आगर दूसर असके बाद में घरायाँ भात करें यह जो दूसरे नमबर का कॉल है यह कोल पर आपको जो मिलेगा मैं प्रम्हें पर बात करूं कि अगर मैं आपको यह यहां पर बात करूंग कर आपको देखने को मिलेगा यह 1.8 वुल्ट और बीसी के लिए एक आप वियाइओ बनते हैं डिस्प्लेय के ओपर एट बनता आपको यह यहां पर भीlem बनाया गया है तो यहां पर आपको एक देखने को मिलेगा दोस्तों आपको यहां पर 0.8 देखने को मिलेगा अचा यह वाला जो होगा यह है LPDDR, यहाँ पर DDR4 की टिकनोलोजी वाला यूज किया गया है, प्लस कोर, तो मतलब यह हमारे, basically है तो हमारी RAM के लिए supply, पर यह CPU के अंदर भी जा रही है, तो यह आपको यहाँ पर 0.8 voltage देखने को मिलेगा, अब इसके बाद में दोस्तों यह जो दो है, यह आपस में connected हो अप्लाई है, जो कि आपके CPU के main voltage होते हैं, तो यह इतने voltage आपको देखने को मिलेंगे, अगर आप नहीं हम इसके बात करें, अगर हम आप यहां की बात करें, देखिए, अब नीचे के अपने कोईलों की बात करते हैं, कि यहाँ पर हमें कितना voltage देखने को मिल रहा है, तो यहां पर यह कोईल आपस में, यहां तो अलग-अलग connected है, तो यहां से यह सिंगल-सिंगल connected है, तो यहां पर आपको जो voltage देखने को मिलेगा, यहां पर आप देखे ही तो आपको zero, मतलब कोई भी voltage देखने को नहीं मिलेगा, पर जब आप phone को on करोगे, तब यहां पर आपक यह मिलती है तो चार्जर लगाने पर वोल्टेज नहीं मिलेंगे पर अगर इस पर देखा जाए तो इस पर वोल्टेज मिलेगा त्योंकि यह APC-0 की सप्लाई है जो कि मैंने कॉलकम में आपको कितनी बार भी बता रहा हूं कि यह वोल्टेज आपको देखने को मिलेगे अब इसके बाद दूस्तों बागी चार्ड कोईल है तो इस कोईल पर जो आपको वोल्टेज देखने को मिलेगा यहां पर भी आपको पॉंट-8 वोल्टेज मिलेगा यह VDD-MX मतलब यह हमारी में मोरी के लाइन आप उसको कह सकते हैं तो यहां पर भी आपको वोल्टेज देखन यह इसके लिए संबंदिक सप्लाई है अब अगर मैं इन कोई की बात करूं तो दोस्तों इस फोन में यहां पर एक और लोवर एल्डियो है तो यहां पर आपको 1.0 या 1.1 वोल्टेज देखने को मिलेगा तो यह वाला कोई भी अपने आइसी के अंदर बापस जाता है और इस लिए यह आपका हायर अल्डियो सप्लाई है तो अब इसको फिर से एक बार देखते हैं सारे कोईलों को और इस बार इस बार इसको नोट करते हैं तक कि आप अच्छे से इसको नोट कर लो कॉपी उठा लो और अपने नोट्स बना लो यहां 1 प्लस 6 है और यह है पी-एम-8 845 पहले कोईल की बात करेंगे तो यहां पर अगर हम यहां पर बात करेंगे तो 1.3 वोल्ड लोगर यहां पर हम बात करेंगे तो 1.8 वोल्ड वी आयो यहां पर बात करेंगे तो 0.8 वोल्ड LPDDR4 यहां पर हम बात करेंगे तो 0.8 वोल्ड यहां पर हम बात करेंगे तो 0.8 प यहां पर आपको पता ही है मैंने बता है कि आपको कोई voltage नहीं मिलेंगे यहां पर आपको बात करेंगे तो यह 0.8 क्योंकि APC 0 है यहां पर हम बात करेंगे तो यहां पर 0.9 0.6 1.1 तक यह बात करेंगे तो यह EBI यहां पर हम बात करेंगे तो यह बापस IC केंदे घुसेगा 1.1 और यहां पर हम बात करेंगे तो 2.0 जो की minimum 1.9 भी हो सबता है अब इसके बाद एक और पावर है हमारे पास तो यह एक और यह है PM 8 005 सबसे पहले हम इसका भी सुकेंस बना लेते हैं और हम यह समझते हैं कि इसमें किस कोई पर क्या वुल्टेज मिलेगा तो PM 8 005 एक PM और देखने को मिल रही है तो यहां पर आपको ग्राफिक्स के वुल्टेज देखने को मिलेंगे तो बिसिकली यह बुल्टेज आपको 0.8.8 जो कि ग्राफिक्स के वुल्टेज है अगर हम इस कोई की बात करेंगे तो इस कोई में आपको वुल्टेज देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि यह कॉल्कम का सेट है और यहां पर मॉडम के लाइन बनती है अगर मॉडम की बात किया जाए तो आपको तो पता है इसे च Leaf Q जो ऑनाती है जो कि आपके रैम के वुल्टेज है अगर यह लाइन अगर यह वुल्टेज नहीं मिलेंगे तो आपकी रैम अटवेट नहीं होगी जैसे कि आप देखते होंगे कि जो RAM को voltage मिलते हैं जैसे 9A में आप देखो तो RAM IC लगी हुई है एक 12 बोल का एक पूरा HD SL का sequence है वैसे यहां पर आपको देखो यह ना एक bug coil से बन कर मिल रहा है जो की power से आ रहा है सभी क्या है सारी चीज पावर खुद कर रहा है तो और अगर यहां पर कोईलों की बात किया जाए इसके आपके power side PMI side तो यह भी मैं आपको बता देता हूँ तो यहां पर notice कीजे यह जो IC लगी है दोस्तों इसको Mo LED IC बोलते हैं और यहां पर यह जो coil यूज के गए यह मोलीडी के coil है और यह बिसीकली जो IC आपकी PMI IC और आपको पता है यहां पर आपको charging के coil देखने को मिल सकते हैं और PMI के जो की section से मुझे बताएगा कि इस सेट में आपको क्या कौन सी supply समझनी है मैं सारी supply को आपको बताऊंगा अगर मैं थोड़ा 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 आपको बताऊं तो जैसे कि मैं हमें सा बग section के बाद थोड़े से एक और section के knowledge देता हूँ यही खासे दोती है दिवत्रावाल के इस वी एक दो और तीन चार एक दो तीन चार इन कैपिसेटर के बारे में अगर आपको पढ़ना है तो मुझे बताएगा मैं एक अच्छा वीडियो इस पर बना दूँगा अच्छा यहां पर बात करेंगे दोस्तों यहां पर यह जो section यूज किया गया है यह सारी charging मॉस्पैट इस सेट के हम बात करेंगे तो यह सारी charging ले गई नहीं क्योंकि ना IC है ना कहीं जंपर मारा है और यह आपका HDR है जो की latest HDR है जो कि इसमें लगा होता है और उसके साथ देखो तो यह आपके सारे PFO है तो कैसा लगा वीडियो बताएगा ज़रूर जिसमें मैंने पावर के ते सिर्फ देख कर अगर चले जाओगे तो अगला वीडियो मिस कर दोगे समझ लेना तैंकि वेरी मच और अगर पूरा concept समझना चाते हो बूट सुक्यन्स का और अच्छे से अगर सीखना चाते हो कोई जल्दबाजी नहीं है और समझना चाते हो कि इलेक्ट्रोंस को धीर धीर समझना चाते हो कोई जादू मंतरन में नहीं है तो फिर देवतन अगवाल के इंस्टिटूट जोइन कर सते हो एसर टेलीकॉम और हमारे इंस्टिटूट को जोइन करने के लिए जो नंबर है 7007-3111 पर कॉल करके इस बैच को अटें कर सते हो फिलाल मैं आपको बजा दू कि 28 हमारी अगस के होने वाली जो बैच है वो अलमोस फुल हो चुकी है सिब और से लगबग पाच या छे सीटे ही बची है टोटल 25 स्टूडेंट हम लेते हैं तो अगर आप चाहो तो वह पाच और छे सीट में आप भी हो सते हो तो अपना फ्यूचर बनाओ और आज के आज आ आपका फिवरेट सब्जेक्ट क्या था था एच शीप्यू मांट और रिमांट अचाहे किस किस ने कराए ये तुक्य में लगी क्या इसी यह तो यह सर ने बोला था यह आपका के तीसरे दिन पावर किसने दिन पावर किसने इसने करा था ये सबने किया था और चौधे दिन आपका सीप्यू ये सब्सक्राइब आज में आज मेरे तीसरे चौथा दिन है बस्येटलंकम जवान होते हुए आज मैंने सिक्सी फोरजी ओड़ी स्ञंस ब्क ताम को सब्सक्राइब कोर सीप्यू निकाल कर एला अज ये रखरतर फार ठीस अं ताम में पर्ले चालो था पहले प burstsetr चाहलो और चाह्लोन और अपने सीप्यू को मांट कि है यग्याश इस प्रफिर से चालो हो गया येश सम्स तेंक्यू ता, एस्चा टेलिकॉम का, आएमडी सर को भी, प्रेटिकल कराने वाले सर को भी, तेंक्यू सर को थेंक्यू, एस्चा टेलिकॉम चांदें, अज हमने मौर्णिंग में CPU रिबॉलिंग का, माउंट रिमांट का प्र्टिस किया पहले, बात में हम लग लेए, चालू हेंड से CPU निकाला और वापीस हमने रिबॉलिंग करके लगाया और यह हमारे जोग डन हो गया आज सक हमने CPU पर कभी काम नहीं किया था लेकिने फर्स्ट टाइम एक ही बार में डन हो गया थेंक यू एसर टेलिकॉम थेंक यू देव सर और थेंक यू एमडी सर अधा जी बताए चौक चौक चौथा दिन दा सर प्रदी एंडशेट से लोगने CPU लिकाला सर और इनवर्सल से रिवाल करके डाला चालू होगे सर अच्छा इनिवर्सल रिवाल के आपने इस सर कितने बा सर मेड़ाद।